हाई गाइज वेल्कम बैक टु अन्य वीडियो दोस्तों इस वीडियो में मैंने चार्चा करने वाला हूं कि जो कैसे जो मॉझ टेस्ट होता है या मॉडल टेस्ट बोला जाता है नेपाल में अकसर जो स्टूडेंट है फैमिलियों टु मॉडल टेस्ट करकर जो वीकली फहले ही जो वहां का जो होता है दकाया भाइब का वह more उचका जो इंडड मीट काड़ने महीटे हैं और फिर ईग्जाम देखती है छीट अपना प्लानी और कलास में जाते हैं अब कलास में जाते हैं एक मोबायल-खलते समय कुछन-इस्पटर क्वाटल रिलाक्स मूड में स्टूडेंट क्या करता है कि इसे गौल लगाया वाजा से एखी में हाटना बनान फ़ना शुरू किया आ। और उसके बाद इंसर लिखते गया और जो पर है उसमें लिखते गया और जो स्व cart नहीं आया तो ड़ूतर emissions और क요 student है जो अपने आपको अच्छा समझते हैं और अपने आपको वहाँ पर इंप्रूब्मेंट करने के लिए अच्छे तरीकर से पुड़े जो जाम हॉल की एक्स्प्रियेंश जैसा भी देते हैं लेकिन उनके इलावा मैं सबके जेनलाइज एडिया बता रहा हूं यहां पर कि आप जब ही नइस जाए तो आप यह कंफर हो है कि मैं खर्सम मांइड इसेट है हो मांइड सेट लेकि शोप्छ कि माइड सेटल ना जा रहा हूं आप करने के बिलाब को रियल एक्सप्रियेंस ज्याइश होगा और जब आपको फाइनल एक्जाम आएगा ना तरह क्या होगा कि आपको यह नहीं शुतना पहुटारीगा कि मेरा फाइनल ओग जो आपको पैनिक होगा या आप सब नहीं आपको तो यह हमेशा mentality में राखे फर्स्ट बात कि मैं भी यहां फाइनल इक्जामी तरह देना जारो और थोड़ा हो सके तो आप तो घर से सब्सक्राइब आप जाए तो आपना सीट नहीं होता है कि कौन सी रूम है आपकी उस रूम में जाकर बैठें यह भी आपको एक real experience दे रहा है कि जब कि आपकी जो नमर होगा वहाँ पर लिस्ट में जो real examination होता है वहाँ पर आप जागे खोजेंगे तो वहाँ पर भी आपको जो एक क्या होता है और जब भी आपको question मिलें तो आपको कैसा develop करना है real examination जैसे ही है भी develop करना है जैसे कि माजा से बैठिये exam आया कुछन आया तो आपको उसमें अपना सब कुछ real यह सुचिए कि जो answer sheet है वो मुझे फिर से नहीं मिलने वाला है जो उसी पर मुझे करना है तो सब confidence साथ जो भी है किरफुली अपना फिलफ किजिए सब चीजे और उसके बाद अपना solution करना की तो solution करते वाक्त कि आप जैसे कि यह यह भी देखिए यह भी pattern fix करना है आपको कि मैं जो final exam होने वाला है उसमें मैं कौन सी पहले subject की है topic उसे solve करने वाला हूँ तो उसी साथ से यह भी जो exam से हो रहा है उसमें भी आप वही pattern अपना ही है कि पहले मैं math sorry physics solve करने वाला हूँ तो physics से आप पहले paper tone किजिए यह नहीं कि biology first में दिया है तो मैं biology आपकी कौन सी strongest point है part है तो उसे subject को और subject को आप turnover किजिए पहले उसे solve किजिए और उसके बाद आपको दुसरा में कौन से में जाना है तो उसे solve किजिए तिसरा में कौन से जाना है और यह बात करें mental agility है उसे तो मैं suggest करूंगा recommend करूंगा कि आप हमेसा उसे last में किया कोई भी student mental agility test का पिर नहीं आचा सकिया होगा और अपने चलो देखा जाएगा जो होगा जो होगा उसे exam में तो इसलिए मैं उसे recommend करूंगा कि जो उसे last में किजिए और मैं यह कहूंगा कि अपना exam जभी भी दे एक real time, real experience, real acceptation, real hope, real mark increment करने के हिसाब से दिए और आपको एक अच्छा future में यह आपको panic होने से confidence lose करने से बचा सकता है चलिए दोस्तों आज के लिए इतना है आशकर करूंगा कि आपको कुछ इसमें tips में कुछ helpful होने वाला है और आने वाले दिन में आप अपने study को improvement करने वाला हुआ है